चलिए मेरे दोस्त शुरू करते हैं। आज राष्ट्रीय स्तर पर जो करंट अफेयर शुरू होता है, जो कि जून से लेके आपको जो है आपका जो सितंबर सॉरी दिसंबर, ठीक है, वहाँ तक आपको ख़त्म कर दिया जाएगा। लेकिन इसे दो तीन पार्ट में किया जाएगा, क्योंकि देखिए वन लाइनर के रूप में इसे हम लोग देखेंगे, ठीक है, क्वेश्चन बनाएंगे, क्योंकि इसलिए क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन जो है आप देखे होंगे कि 2017 से पूछ रहा था, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप बना रहे होंगे तो 2018 का एग्जाम को 2017 से ज़्यादा प्रश्न पूछा, मतलब एक साल का पूरा, ठीक है। तो उसी तरह हम भी सोच रहे हैं कि क्यों ना ये प्रैक्टिस सेट करते हैं जो कि एक साल का पूरा जो है हम लोग 2023 का ख़त्म करते हैं, क्योंकि 2024 में एग्ज़ाम होगा तो ठीक है, 24 में एग्ज़ाम होगा। और सबसे बड़ी बात 22 को भी करेंगे, लेकिन 22 को जिसमें अवार्ड है, अवार्ड हो गए, खेल से संबंधित जो हो गए, ये सब चीज़ों के लिए वो उसमें करेंगे, और नहीं तो ज़्यादा छोटा छोटा चीज़ को नहीं। लेकिन ये सब जो है जो अभी छोटा छोटा कार्यक्रम हुआ है या छोटा कुछ सम्मान मिला है जो कि 2023 के लिए इम्पोर्टेंट है तो पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। थोड़ा करंट अफेयर को 9 बजे आप आ जाइए और तैयारी में लग जाइए, ज़रूर देखिए, ठीक है। चलिए आइए, ठीक है। देखिए ये जो है जो इंपॉर्टेंट होगा उसी को करेंगे, ठीक है। मेघालय में जो है भारत यूरोपीय संघ कनेक्टिविटी सम्मेलन का आयोजन किया गया, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पूछेगा कि भारत यूरोपीय संघ जो है कनेक्टिविटी सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया, तो मेघालय में, ठीक है। आप पूछ देगा कि जो मेघालय में जो है भारत यूरोपीय संघ कम्युनिटी जो है कनेक्टिविटी सम्मेलन जो हुआ उसका उद्देश्य क्या था? उद्देश्य है कि भारत में भारत के पूर्वोत्तर राज्यों तथा पड़ोसी देशों के साथ कनेक्टिविटी बढ़ाएं, मतलब जुड़ाव रखें, ठीक है। इसमें तीन सवाल आपको बन गए, है ना। अब इसी सवाल को अगर एमसीक्यू में करवा रहा हूँ, आप देखे होंगे मेरा करंट अफेयर का एमसीक्यू करवाया है मैंने, ठीक है। नहीं है तो जाइए मेरे प्लेलिस्ट में करंट अफेयर स्ट्रेटजी के लिखिएगा, लिखा रहेगा उसमें प्लेलिस्ट में दिया हुआ है। देखिए ये, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि देखिए लखनऊ के एनसीसी कैडेट, ठीक है, लखनऊ के, लखनऊ की एनसीसी कैडेट जो है शालिनी सिन्हा, ठीक है, शालिनी सिन्हा उत्तराखंड में ड्रिंग घाटी में, ड्रिंग घाटी में, ड्रिग कहिए, ड्रिग घाटी में 15,400 फुट की चोटी पर चढ़ने वाली देश की पहली महिला एनसीसी कैडेट बन गई है। तो ये नहीं कि मतलब देश की एनसीसी बन गई है, ठीक है, पहली महिला एनसीसी जो है वो बन गई है, ये ध्यान रखिएगा। तो शालिनी सिन्हा कहाँ की है, तो है यूपी के लखनऊ की है, ठीक है, कैडेट की है, एनसीसी लखनऊ जो होता का कैडेट की है। ये उत्तराखंड के ड्रिंग, ड्रिंग घाटी एक है जो कि पंद्रह सौ चार सौ फुट की ऊंचाई पे है, मतलब पाँच पंद्रह हज़ार चार सौ फुट की चोटी पर वो चढ़ने वाली हो गई थी, चढ़ गई थी, जिससे देश की पहली महिला एनसीसी कैडेट बन गई, याद रखिएगा। देखें तीन चार प्रश्न बन गए इससे।
ठीक है, कैसा लग रहा है इसका रिप्लाई देंगे, और मैं जो भी कंटेंट दे रहा हूँ ज़रूर से ज़रूर देखेंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप एग्ज़ाम में चुक जाएं। ठीक है, चलिएगा पर्यटन के क्षेत्र में, ठीक है, पर्यटन के क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी को बढ़ाने के लिए महाराष्ट्र ने, ठीक है, महाराष्ट्र ने आई ए आ ए ए आई लिखा हुआ है, ठीक है, आई इसको पढ़ेंगे, नामक लिंग समावेशी पर्यटन नीति की शुरुआत की है। ठीक है, अब देखिए यहाँ सवाल है कि पर्यटन के क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी को बढ़ाने के लिए कौन किया है, तो महाराष्ट्र सरकार ने किया है। क्या किया है, तो आई नामक लिंग समावेशी पर्यटन नीति शुरू की है। कौन सी, तो आई नामक लिंग समावेशी पर्यटन नीति शुरू की है। कौन किया, तो महाराष्ट्र सरकार ने किया। किसके लिए किया, तो महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए किया, है ना। इसके अलावा कुछ पर्यटक स्थलों पर महिला बाइक टैक्सी सेवा भी शुरू कर दी। तो कौन सा सरकार है जो बताइए, कौन राज्य सरकार है जो कि महिला बाइक टैक्स सेवा शुरू की, तो मुंबई सरकार ने। क्लियर हो गया, महाराष्ट्र सरकार ने। ऐसे कर सकते हैं, बहुत ईजी है, लेकिन सवाल बन गए। आगे देखिए, ब्रांड फाइनेंस, ठीक है, ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल द्वारा, ठीक है, ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार टाटा ग्रुप को देश का सबसे, क्या है, देश का सबसे वैल्यूएबल ब्रांड का खिताब दिया गया। मतलब देखिए, ब्रांड जो है, ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल द्वारा जो है एक, अ, अवार्ड है, ठीक है, ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल एक अवार्ड है जिसको जा-, जिसके द्वारा जो है जारी रिपोर्ट के अनुसार टाटा ग्रुप एक कंपनी है, ठीक है, आप जानते हैं टाटा ग्रुप को देश का सबसे वैल्यूएबल ब्रांड का खिताब जीता गया। मतलब खिताब जीता है, खिताब दिया गया है, तो वैल्यूएबल क्या, कौन सा ब्रांड, वैल्यूएबल ब्रांड का खिताब मिला है, याद रखेंगे। किसके तहत मिला, आप देखिए लिए। चलिए आगे चलेंगे, सिर्फ आप सुन लेंगे, कोई नोट नहीं कर सकते। हाँ, जो चाहेंगे वो नोट कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त। अगर चुक रहे हैं तो मुझसे फिर तो दोबारा उम्मीद ना करें कि आपका नंबर कैसे बढ़ेगा, क्योंकि ज़रूर से ज़रूर देखेंगे। और मैं कहना चाहूँगा, अगर नहीं आप देखना चाहते तो अपने पास ये पीडीएफ आपको दे दिया जाएगा, पीडीएफ से पढ़ लीजिएगा, लेकिन पढ़ के जरूर जाइएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है। Centre for science and environment, ठीक है, देखिए ध्यान से सुनिएगा, centre for science and environment जिसको शॉर्ट फॉर्म में एस सी ई कहते हैं। अब आपसे अगर पूछ देता है एस सी ई का फुल फॉर्म क्या बोलेगा, centre for science and environment S C E द्वारा जो है क्या होता है, स्टेट ऑफ इंडियाज, या देखिए स्टेट ऑफ इंडियाज एनवायरनमेंट 2023 में पर्यावरण प्रदर्शन के मामले में तेलंगाना जो है भारत का शीर्ष राज्य है। मतलब कहने का मतलब है कि centre for science and environment जो के द्वारा एक स्टेट ऑफ इंडियाज एनवायरनमेंट 2023 में, ठीक है, 23 में पर्यावरण प्रदर्शन में, पर्यावरण के प्रदर्शन में तेलंगाना जो है राज्य, हमारा भारत का राज्य जो है शीर्ष पर रहा है, मतलब सबसे ऊंचे स्थान पर रहा है, फर्स्ट स्थान पर रहा है, ये है। चलेंगे आगे, ठीक है, उसमें दो प्रश्न बने थे आपको। Cost of living survey report, अब cost and living survey report है भाई तो क्या है भाई, चलिए इसमें देखिए मर्सर संस्था द्वारा जारी की जाती है। तो कास्ट ऑफ लिविंग जो है, लिविंग सर्वे रिपोर्ट जो है किसके द्वारा जारी की जाती है, तो याद रखिएगा मर्सर संस्था द्वारा जारी की जाती है। एक सवाल आपका क्लियर हुआ। कास्ट ऑफ लिविंग सर्वे जो रिपोर्ट है, भारत का सबसे महंगा शहर कौन सा बना है इसके तहत, तो याद रखिएगा मुंबई बन गया है। मुंबई मतलब महाराष्ट्र, याद रखिएगा। और दूसरा तथा तीसरा स्थान किसका है, तो नई दिल्ली और बेंगलोर का, ठीक है, किसके द्वारा, तो cost of living survey report के द्वारा, ठीक है। वैश्विक स्तर पर मुंबई का स्थान जो है, मुंबई का स्थान क्या है, तो एक सौ सैंतालीसवां है, याद रखिएगा। सोचिए मुंबई का स्थान सबसे मतलब कहिए कि जो है महंगा है शहर है, जो कि आपको एक सौ सैंतालीसवां स्थान रखता है, ठीक है, वैश्विक स्तर पर। क्लियर हो गया, इसमें दिक्कत नहीं हुआ। चलेंगे आगे है कि हरियाणा के मुख्यमंत्री, ठीक है, हरियाणा के जो है मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, ठीक है, मनोहर लाल खट्टर जो थे ने राज्य के पद पुरस-, पद्म पुरस्कार विजेता को कितने रुपए दिए, मासिक पेंशन देने की घोषणा किया है, बताइएगा किए गए हैं, तो याद रखिएगा दस हजार रुपये जो है मासिक पेंशन देने की घोषणा की गई है। तो समझ गए, हरियाणा के मुख्यमंत्री जो थे, मन-, अ, मुख्यमंत्री जो हैं मनोहर लाल खट्टर ने राज्य के, राज्य के जितने भी पदम, पद्म पुरस्कार से सम्मानित विजेता हैं उन्हें दस हजार रुपये मासिक पेंशन दिया गया। अब सवाल यहाँ उठता है कि अब देखिए ये स्टैटिक जीके में चला गया, करंट में भी अब ध्यान रखना है तो रखिए, नहीं तो नहीं रख सकते। कैसे, तो दस हजार रुपया मासिक पेंशन देने वाला जो है राज्य कौन है जो कि पद्म पुरस्कार को दिया गया है, पद्म पुरस्कार विजेता को दिया गया है, तो वो है हरियाणा के। हरियाणा के कौन, तो हरियाणा का मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर द्वारा दिया गया है, याद रखिएगा। राज्य के जितने भी पद्म पुरस्कार विजेता हैं, याद हो गया। सवाल ऐसे ही बनते मेरे दोस्त। चलिएगा, उड़ीसा सरकार ने, ठीक है, उड़ीसा सरकार ने केंद्रीय, उड़ीसा सरकार ने केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के सहयोग से भुवनेश्वर में पहला जनजाति खेल महोत्सव का आयोजन किया, ठीक है, ये जून का है, ध्यान रखिएगा। इसमें 26 राज्यों के 5000 एथलीटों ने भाग लिया। मतलब कहने का मतलब है कि बताइए कि पहला जनजाति खेल महोत्सव कहाँ किया गया, तो उड़ीसा में, उड़ीसा के भुवनेश्वर में किया गया। अब भुवनेश्वर में किया गया है तो भुवनेश्वर में किसके द्वारा किया गया, तो उड़ीसा सरकार द्वारा। उड़ीसा सरकार द्वारा क्या जो है कौन सा केंद्र है, मंत्रालय है, तो केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के सहयोग से, ठीक है, क्लियर हो गए। इसमें कितने हैं, तो 26 राज्यों ने भाग लिया है। 26 रा-, राज्यों के 5000 एथलीट।
पाँच हज़ार एथलीट्स ने भाग लिए। क्लियर हो गए। तो बताइए कि ये बताइए कि पहला जनजाति खेल महोत्सव कहाँ किया गया? तो उड़ीसा के भुवनेश्वर में, ठीक है, याद हो गया। कितने लोग भाग लिए? तो याद रखिएगा छब्बीस राज्य भाग लिए। कितने खिलाड़ी हो गए? तो पाँच हज़ार एथलीट भाग लिए। क्लियर हो गए। किसके द्वारा चलाया जाता है? केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा चलाया गया। ये आपका क्लियर हो गया। आगे सवाल बनता है, देखिए बंदरगाह, नौवाहन एवं जलमार्ग मंत्रालय द्वारा बंदरगाहों पर, ठीक है, ड्रेजिंग संचालय की क्षमता बढ़ाने के लिए सागर समृद्धि नामक online dredging monitoring system launch किया गया। मतलब कहने का मतलब है कि कौन सा ऐसा बंदरगाह है, ठीक है, तो एक बंदरगाह है जिसमें नौवाहन एवं जलमार्ग जो है, ये जितने भी बंदरगाह, नौवाहन, जलमार्ग जितने भी मंत्रालय हैं, मंत्रालय द्वारा जो है बंदरगाहों पर जो है, बंदरगाह मतलब जो हम लोग बंदरगाह पे जहाँ पे नाव रुकता है या सामान वामान जो है आते हैं पानी के माध्यम से, तो उसी को कहते हैं, ठीक है। तो बंदरगाह, नौवाहन, जलमार्ग का मंत्रालय द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा? मंत्रालय द्वारा। याद रखेंगे बंदरगाहों पर ड्रेजिंग, ठीक है, ड्रेजिंग संचालय की क्षमता बढ़ाने के लिए सागर समृद्धि, याद रखिएगा संचालन बढ़ाने के लिए, व्यापार को बढ़ाने के लिए यानी या यात्रा को बढ़ाने के लिए, सभी क्षेत्रों को बढ़ाने के लिए, मतलब मार्ग से, पानी के मार्ग से, तो सागर समृद्धि नामक ऑनलाइन एक ड्रेजिंग मॉनिटरिंग सिस्टम लॉन्च किया गया। तो याद रखिएगा किसके द्वारा लॉन्च किया गया है आपको? सागर समृद्धि नामक ऑनलाइन जो है ड्रेजिंग मॉनिटरिंग सिस्टम लॉन्च किया गया है। किसके, कौन से मंत्रालय है या किसके द्वारा? याद रखिएगा बंदरगाह, नौवहन, जल मार्ग मंत्रालय द्वारा, ठीक है, ऑनलाइन शुरू किया गया है। क्लियर हो गए। आगे चलेंगे। आगे प्रश्न है कि केंद्रीय मंत्री जितेंद्र, ठीक है, केंद्रीय मंत्री जितेंद्र ने जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर के, ठीक है, जम्मू कश्मीर के भद्रवाह घाटी में लेवेंडर महोत्सव का जो है उद्घाटन किया है। इस आयोजन में one week, one week one life camp के तहत किया गया है। मतलब अब सोचिए, ये लेवेंडर महोत्सव तो आपका, आपको जल्दी आपको कहाँ मिलता है? जम्मू कश्मीर में होता है। देखिए क्लियर हो गया। लेवेंडर महोत्सव कहाँ मनाते हैं? तो जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर के कहाँ? तो भद्रवाह घाटी में हुआ। किसके तहत हुआ? तो केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह के द्वारा किया गया। इसका आयोजन का जो था क्या लक्ष्य था? तो यह था कि one week one life camp की तहत किया गया था। किसके तहत किया गया था ये इसका आयोजन? तो वन वीक वन लाइफ के तहत किया गया था। इसका उद्घाटन कहाँ किया गया समझिए, तो ये जो है आपको लेवेंडर महोत्सव का उद्घाटन जो है जम्मू कश्मीर में किया गया, भद्रवाह घाटी में, याद रखिएगा। और ये केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह जो थे उनके द्वारा किया गया है। क्लियर हो गए। तो इस तरह के आपको ये मैं छोटा सा क्लिप दे रहा हूँ, कैसा लग रहा है कमेंट करेंगे। अगर अच्छा लग रहा है तो आपको मैं ये कंटिन्यू कर दूंगा, इसका फिर पढ़ाने के बाद एमसीक्यू करवा दूंगा। और ये छः महीना से शुरू कर रहे हैं, जून से शुरू है आपका, याद रखिएगा जून से जून से शुरू करेंगे और आपका दिसंबर तक ख़त्म करेंगे। तो याद रखिएगा कैसा लग रहा है ये बताएंगे, आपको कैसा लगा ये बताइएगा, और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करेंगे, और करंट अफेयर को जरूर देखेंगे मेरे दोस्त, जरूर से जरूर देखिएगा, क्योंकि आप अगर चूक जाइएगा तो प्रैक्टिस सेट में करंट अफेयर आप हमेशा चूक जाइएगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आप देख चुके हैं कि दो हज़ार सत्रह, 2017 का पूछा था 2018 का एग्जाम में, तो सोचिए 2017 का खूब पूछा है, और एक दो क्वेश्चन जो है आपको 21, मतलब कहने का मतलब है कि दो साल पीछे का पूछा है। तो याद ध्यान रखिएगा, 22 भी पूछेगा, 22 का भी रखेंगे, लेकिन आपको ज़रूरी है अभी 2023 को ख़त्म करना, जो कि जून से 6 महीने का, जून से मैं शुरू कर रहा हूँ। फिर जो आपको अगर इसका रिव्यू अच्छा जाता है तो आपको जनवरी से भी शुरू कर दूंगा, जिससे कि क्वेश्चन एक भी नहीं छूटे। कैसा लगा ये वीडियो का कमेंट करेंगे। जय हिंद मेरे दोस्त, बाय बाय, गुड बाय।